Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह 8 बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है 40 टू 45 50 मिनट तक, जिसके अंदर हम लोग कवर करते हैं इंडिया के सारे लीडिंग करंट अफेयर के न्यूज़पेपर, जिसके अंदर हम लोग the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, PIB, PRS, TOI, ये सारे न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे, शेयर करते होंगे, ताकि सभी लोग जो है वो अपना एक अच्छा नॉलेज है जो कि ले सके और अपने आने वाले एग्जाम के अंदर जो है वो अच्छा परफॉर्म कर सके। तो गाइस, जैसा कि आपको मालूम है, आज है मंडे और मंडे की सुबह के आठ बज के पांच मिनट है जो कि हो चुके हैं और होपफुली जो है आज आपको काफी मजा आने वाला है, क्योंकि मंडे है तो दो दिन का न्यूज़पेपर कवर करेंगे। और आज अच्छी बात यह है कि कोविड के अलावा बहुत सारी न्यूज जो है वो न्यूज़पेपर में नहीं है, तो अच्छी बात यह है कि आपका सेशन जो है दो दिन का भी हम लोग कवर करेंगे, तो आज जल्दी हो जाएगा। ठीक है, आज बहुत ज्यादा न्यूज है जो कि नहीं है, लेकिन फिर भी जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज है वो 360 डिग्री है जो कि हम लोग कवर करेंगे। तो ऐसा कोई भी न्यूज है जो कि हम लोग नहीं छोड़ेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए या फिर आपके नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट हो। ठीक है, तो good morning guys, good morning everyone, good morning. चलिए तो शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है 16 और 17 मई है आज, तो आज हम लोग आज का न्यूज़पेपर कवर करेंगे। सारे एग्जाम है जो कि हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, इनमें से अगर आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो आपके लिए सेशन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहले सैटरडे को जो क्वेश्चन दिए थे वो कवर करेंगे, उसके बाद में सारे न्यूज़पेपर, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, शॉर्ट्स भी लेके आया हूं आपके लिए रिवीजन करने के लिए। पिछले वीक की जो इंपॉर्टेंट न्यूज है ना, वीकली जो न्यूज है उसके शॉर्ट्स हम लोग कवर करेंगे, फन फैक्ट हो गया, और साथ में आज के कुछ महत्वपूर्ण सवाल हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहला सवाल जो कि मैंने आपसे सैटरडे को पूछा था, डॉम एयर डिफेंस सिस्टम कौन से कंट्री का है? तो हमने बात करी थी इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में, तो आपको मालूम है। चलिए तो डी आपका यहाँ पे बिल्कुल महत्वपूर्ण, डी आपका सही आंसर होगा। हार्ट बीट बिल के बारे में हमने बात करी थी और ये कहां से संबंधित है? यूएसए से संबंधित है। जब भी एक बच्चे का हार्ट जो है वो बीट करने लग जाएगा तब जो है उनका अबॉर्शन को मना कर दिया गया था। सबसे रिस्क वाली सिटी दोस्तों पूरी दुनिया में कौन सी है एयर और वाटर पोल्यूशन के वजह से? तो कौन सी है? जकार्ता को दोस्तों बताया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं जो कि है मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री बाय 2027। तो जैसे कि दोस्तों हमारी जनसंख्या बढ़ रही है और चाइना की घट रही है, उस हिसाब से दोस्तों हम लोग जो है वो जल्दी 2027 तो खैर बाद में, मुझे लगता है कि 2025 तक ही हम लोग जो है चाइना को पीछे कर देंगे। फर्स्ट टोटल लूनर इक्लिप्स और ब्लड मून दोस्तों इस साल कितनी तारीख को आएगा? तो आंसर क्या हो जाएगा? 26 मई आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है जो कि आएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर आपको दोस्तों इंडिया में 30 प्लस गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम में से किसी की भी प्रिपरेशन करनी हो, चाहे आपका कोई आईआईटी का एग्जाम हो, कोई आपका नीट का हो, कोई गेट का, कोई आईईएस का एग्जाम है, कोई कैट का, तो आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हैं अनअकैडमी प्लस पे। अनअकैडमी प्लस लेते वक्त आपसे रेफरल कोड पूछेगा तो आपको बी एच यू टेन या फिर भुवनेश टेन लगाना है, जिससे आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। आप इसको UPSC, PCS, defence, banking, SSC किसी भी एग्जाम के लिए यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर की पूरी क्लासेस, पीडीएफ, टेस्ट सीरीज, आपको doubt classes, live classes, recorded session, सब कुछ आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। साथ में अगर आपको मुझसे जीके पढ़ना है गाइस, तो मेरी जो जीके की क्लासेस है वो एसएससी में चल रही है, जहां पे मैं कंप्लीट फाउंडेशन बैच है जो कि यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, तो ज्वाइन कर सकते हैं। और एक और अच्छी बात यह है कि मैं आप लोगों के लिए एक फ्रेश न्यू बैचेस है जो कि लेके आने वाला हूँ फर्स्ट ऑफ जून से। तो बिल्कुल होल न्यू एक्सपीरियंस है जो कि आपको जीके का होने वाला है प्लस के अंदर, जहां पे मैं हिस्ट्री से स्टार्टिंग है जो कि करने वाला हूँ। ठीक है, बिल्कुल काफी सारा नया कंटेंट उसमें ऐड होगा, कई सारी नई इमेजेस ऐड होगी, बहुत कुछ ऐड होगा। अभी इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं तो आप अभी से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, एक साल का लेने पर टू मंथ का फ्री भी मिल रहा है। आज का कोट ऑफ the day Akshay के द्वारा भेजा गया है। परेशानी में कोई सलाह मांगे तो सलाह के साथ अपना साथ भी देना, क्योंकि सलाह गलत हो सकती है पर साथ नहीं। तो बिल्कुल सही बोला है, अक्सर ऐसा होता है कि हमसे जो है बहुत लोग हैं जो कि राय लेने आते होंगे आप लोगों से, आप उनको राय तो देते हैं लेकिन थोड़ा सा करेज भी दीजिए, थोड़ी सी हिम्मत भी दीजिए, थोड़ा सा जो है उनको सपोर्ट भी दीजिए। हो सकता है कि आपकी राय जो है वो क्या पता सही हो या नहीं हो, लेकिन जो आपका साथ है ना वो उस अगले शख्स के लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का सहारा है जो कि बनता है, है ना। तो कोशिश करा करें कभी भी किसी को नेगेटिव जो है वो ना बोले। अगर कोई ट्राई कर रहा है, चाहे दुनिया में कोई भी काम हो, बस गलत नहीं होना चाहिए, इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होना चाहिए, अगेंस्ट द ह्यूमैनिटी नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो भी कोई पर्सन कुछ कर रहा है ऑलवेज मोटिवेट करने की कोशिश करें, उसको सही उसको थोड़ा सा और आगे दो कदम बढ़ाने में हेल्प करें, रादर की जो है उसको पुल करके पीछे करने में। अक्सर आपने देखा होगा दस में से आठ लोग आपको जीवन में ऐसे ही मिलेंगे जो कि आपको पीछे ले जाने की कोशिश करेंगे, है ना। तो ऐसे लोगों से जो है वो थोड़ा हाथ जोड़ के दूर से निकला करो और आगे बढ़ा करो, क्योंकि ऐसे लोगों को जो है हमेशा नेगेटिव ही वाइब्स हमेशा चारों तरफ नजर आती है। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों संडे के न्यूज़पेपर की बात करें तो यहाँ पे साइक्लोन के बारे में डिस्कशन किया गया है। दो लोगों की दोस्तों केरला के अंदर मृत्यु हो गई साइक्लोन के इंटेंसिफाई होने को लेकर। ठीक है गाइस, तो आप देख सकते हैं ताउते जो है ये गुजरात कोस्ट के ऊपर ट्यूसडे को यानी कि कल है जो कि दोस्तों पहुंचेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैच मैप के अंदर, और यहाँ पे नेवी की जो टीम है वो भी डिप्लॉय करी गई है ताकि रेस्क्यू ऑपरेशन है जो कि कर सके। इनफैक्ट एयरफोर्स ने भी 16 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, 18 हेलीकॉप्टर जो है, है ना, वो पेनिनसुला वाला जो अपने इंडिया वाला पार्ट है कोस्टल एरिया, वहां पे दोस्तों डिप्लॉय करें ताकि जरूरत पड़ने पे जो है वो देख सके। अगर आप मुंबई के वहां पे स्पीड देखोगे तो काफी अच्छी खासी स्पीड है, मतलब इस वाले 160 किलोमीटर पर आवर तक की विंड स्पीड है जो कि देखी गई है। तो ऐसी बात नहीं, डैमेज नहीं किया, कई सारे घर वर, टीन शेड विन शेड, पेड़ वेड़ सब उखड़ गए केरला के अंदर, है ना। तो काफी थोड़ा बहुत ऐसा बात नहीं, डैमेज नहीं हुआ, डैमेज हुआ है।
चलिए यहाँ पे बात करें तो साढ़े चार सौ मिसिंग है दोस्तों डेथ दिल्ली के अंदर, डाटा को लेकर यहाँ पे बताया गया है, जो नंबर यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया गया है वो यहाँ पे दोस्तों बताया गया है। ठीक है गाइस, कई सारे राज्यों के अंदर मिसमैच है, ये तो सभी को मालूम है। देखो गवर्नमेंट के सरकारी आंकड़ों के हिसाब से बोला गया है कि ढाई लाख जो है वो डेथ हुई है भारत में अभी तक, ढाई से तीन लाख, लेकिन रियलिटी है कि हमारे देश में एक मिलियन से भी ज्यादा डेथ है जो कि कोविड नाइनटीन की वजह से हो चुकी है। ये आंकड़ा जो है वो सरकार कभी दिखाएगी नहीं, मतलब अगर ये आंकड़ा अगर पूरी दुनिया में दिख जाए ना तो मतलब डब्ल्यू एच ओ से लेकर पूरी दुनिया वाले जीना आराम कर दें इंडिया का। चलिए यहाँ पे दोस्तों बोला गया है, जो मैंने आपको बताया था, जो वीके पॉल है चेयरपर्सन जो नीति आयोग के, उन्होंने बोला है दोस्तों, नीति आयोग के चेयरपर्सन नहीं है, नेशनल एक्सपर्ट ग्रुप है एक, ठीक है, एक एडवाइजरी ग्रुप बनाया गया था, national expert group on vaccine administration, उसके चेयरपर्सन है वीके पॉल। नीति आयोग के चेयरपर्सन तो प्रधानमंत्री होता है। कि जो हमने गैप दिया है ना वो साइंटिफिक है, वो शॉर्टेज की वजह से नहीं दिया है, ये हमने पहले डिस्कस कर लिया था, मैंने आपके उसको पूरा डाटा भी बता दिया था। इसके अलावा दोस्तों एक सौ उन्नीस बिहार के जो डॉक्टर है उनको अभी तक कोई भी सरकारी हेल्प है जो कि नहीं मिली है। एक ही फैमिली को स्टेट के द्वारा ग्रांट है, कंपनसेशन है जो कि मिला है वो बताया गया है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों क्रेन जो है वो आ, क्रेन एनर्जी ने दोस्तों कंफर्म किया है कि वो लीगल स्टेप लेगी 1.2 बिलियन डॉलर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन अवार्ड को लेकर और इंडिया के टैक्स डिस्प्यूट को लेकर है वैसे हालांकि, ठीक है, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे इसराइल ने दोस्तों मीडिया की बिल्डिंग जो है वो उड़ा दी, अल जजीरा नाम आपने सुना होगा, एक बहुत बड़ा मीडिया हाउस है, ओके, तो उसको भी उड़ा दिया, एसोसिएट प्रेस थे वो भी उड़ा दिया गाजा के अंदर, है ना, बारह फ्लोर की बिल्डिंग थी, पूरी के पूरी चेप दी यहाँ पे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे उन्नाव के स्ट्रगल के बारे में बताया गया, यूपी में हालत बहुत ज्यादा खराब है, जितने दिखाए जा रहे हैं सरकार के द्वारा उससे दस गुना ज्यादा हालत खराब है, इतने ज्यादा है कि गंगा के अंदर जो है वो बोला जा रहा है हजारों बॉडी जो है वो देखने को मिल रही है, देखने को मिलेगी अगर पूरी तरीके से इन्वेस्टिगेशन दिया जाए। कई सारे जर्नलिस्ट ने जो है इन्वेस्टिगेशन करी तो हजार से भी ज्यादा डेड बॉडी बताई जा रही है। क्रिमेशन को लेकर दोस्तों काफी ज्यादा प्रॉब्लम है। इसके अलावा यहाँ पे प्रोटेस्ट को लेकर बताया गया, तो ये पूरा का पूरा फ्रंट पेज था, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके अंदर। ओके, साइक्लोन के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली है, ये देख सकते हो आप मैप, इस तरीके से जो है ये इसका रूट है। अब यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये पूरा जो है एरिया है जिस जो कि इसके साइक्लोन के इन आ, दायरे के अंदर आ रहा है, जो इनफैक्ट जो अफेक्टेड एरिया है ना वो ये वाला पूरा एरिया है। तो गुजरात को भी दोस्तों अफेक्टेड अफेक्ट है जो कि इससे होने वाला है। और ये जो नाम दिया गया है वो किसके द्वारा, म्यांमार के द्वारा दिया गया है, ये हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं। ठीक है गाइस, तो नेवी टीम ये देखिए इस तरीके के तेज काफी ज्यादा लहरें हैं जो कि मैंगलुरु वाला जो कोस्ट एरिया एरिया है ना वहां पे देखने को मिल रही है। ठीक है, तो काफी सारे विलेजेस हैं कर्नाटका के अंदर, केरला के अंदर, जहां पे देखने को मिला है। चलिए आगे बात करते हैं, कुछ दो तीन बहुत ही अच्छी फोटोज है जो कि न्यूज़पेपर में आई है, विशाखापट्टनम की है ये तो है ना, वो मैंने दिखा दी। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर नौ को लेकर। यहाँ पे बात करेंगे किसको लेकर, मार्स लैंडिंग को लेकर। तो चाइना ने दोस्तों एक और जो है फेदर इन द कैप जो है वो लगा लिया है। और अभी रिसेंटली आप सभी को मालूम होगा कि रशिया और यूएसआर के बाद में इस तरीके से स्पेस ऑपरेशन करने वाला दोस्तों कंट्री है जो कि बन चुका है। मार्स में तो आपको मालूम है यूएस के बाद अभी रिसेंटली जो है वो चाइना ही है जो कि यहाँ पे गया है। तो चाइना ने दोस्तों क्या किया है, स्पेसक्राफ्ट है जो कि मार्स के ऊपर लैंड करवा दिया है। पहला रोवर है जो कि करवाया और अपने स्पेस के जो उसके एम्बिशन है उसको लेकर काफी आगे है जो कि वो बढ़ गया है। तो चाइना ने लास्ट ईयर की जुलाई के अंदर अपना पहला मार्स मिशन है जो कि लॉन्च किया था, जिसका नाम क्या था, ठीक है, तेनवेन प्रथम है जो कि तेनवेन वन है जो कि इसने लॉन्च किया था। ओके, और इसके अंदर इसने क्या किया था, एक तो लैंडर लेके गया था और एक रोवर है जो कि ये लेके गया था। तो लास्ट इस वाले फरवरी से ये मार्स के ऑर्बिट के अंदर ही घूम रहा है और सैटरडे को दोस्तों इसने सेफली जो है उसके ऊपर लैंड किया है। जो रोवर का यहाँ पे नाम है वो आपसे पेपर में पूछेंगे, उसका नाम है जूरोंग। समझ गए, गॉड ऑफ फायर होते हैं चाइनीज लैंग्वेज के अंदर, उसको बोलते हैं जूरोंग। तो जूरोंग तो रोवर का नाम है और इस मिशन का जो स्पेसक्राफ्ट का जो मिशन है उसका नाम है ताइवान वन। तो ये दोनों बातें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। अगर मैं बात करूं दोस्तों इस तरीके से मार्स के ऊपर सक्सेसफुल लैंडिंग करने के लिए यूएसए और यूएसएसआर के बाद में तीसरा कंट्री है जो कि मार्स के ऊपर लैंडिंग करने वाला बन चुका है। ध्यान रखिएगा, सुबह पांच बजे की क्लास में मैंने बोला था कि दूसरा कंट्री, दूसरा नहीं तीसरा कंट्री यूएसएसआर ने भी दोस्तों ऐसा पहले जो है वो किया है। ठीक है गाइज, और सेफली जो है इन्होंने लैंड करा है, ये बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे कई सारे इसके मिशन है दोस्तों चाइना के, वो यहाँ पे दे रखे हैं, उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। ये देख सकते हो आप, ये रोवर है जो कि इसके ऊपर लैंड किया है। ठीक है, चलिए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि चाइना के इंटरस्टेलर एक्सप्लोरेशन को लेकर दोस्तों बताया गया है। एक्चुअली के अंदर अब ये रोवर करेगा क्या, ये रोवर जो है उसके ऊपर से सैंड और जो रॉक है ना वो उसके सैंपल लेके आएगा, सैंड के उसके ऊपर से सैंपल लेके आएगा और उस सैंपल के ऊपर ये स्टडी करेंगे। उसके बाद में उसके ऊपर कैसे मिनरल है, कैसे बना है और उसके ऊपर क्या काम हो सकता है, ये पूरी जानकारी है जो कि मार्स के ऊपर लेंगे। ठीक है गाइज, चलिए, तो ये वाला काम है। इसके अलावा इसके अलावा फोर्थ लूनर प्रोब मिशन जो है चैंग फोर, वो भी इन्होंने दोस्तों किया था। और मून के जो फार साइट है उसके ऊपर लैंड करवाने वाला पहला कंट्री है जो कि चाइना बन गया था। तो इस साल काफी सारे ऑपरेशन है जो कि इसने करे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं चाइना के मिशन के बारे में बात करूं स्पेस के, तो सबसे पहले 2003 के अंदर क्या हुआ था, 2003 से शुरुआत होती है इनके। तो यहाँ पे शेंजू 59 से पहला चाइनीज एस्ट्रोनॉट है, है ना, शेंजू 5 जो है वो मिशन था जिसने चाइना के पहले एस्ट्रोनॉट है यांग, ये बंदा जो है वो स्पेस में गया था, समझ गए। और ऐसा करने वाला भी यूएसए, यूएसएसआर के बाद में, ठीक है, यूएसए यूएसआर के बाद में करने वाला बन गया था। ठीक है गाइस, हमारे भी जो राकेश शर्मा गए थे स्पेस के अंदर, वो हमने नहीं भेजे थे, वो रशिया के हेल्प से गए थे। ठीक है, तो खुद भेजने वाला यूएसए यूएसएसआर के बाद में चाइना बन गया था 2003 के अंदर। 2007 के अंदर पहला लूनर मिशन किया इसने, जिसका नाम था चैंग वन, और ऐसे करने वाला ये दुनिया में पांचवा कंट्री था जिसने लूनर मिशन है जो कि किया था। उसके बाद में आपको मालूम है चाइना ने एक ताइगोंग वन नाम की स्पेस लैब है जो कि लॉन्च करी थी। आप देख सकते हैं अपने स्पेस स्टेशन बनाने को लेकर 2011 में। आपको मालूम है ना स्पेस स्टेशन खुद का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बना रहे हैं लोग, है ना, वैसे ही बना रहे हैं, उसका साइज थोड़ा छोटा है लेकिन काम कुछ वैसे ही कर रहे हैं। ठीक है गाइस, तो 2000 ये जो बात है, इन्होंने जो स्पेस स्टेशन लॉन्च करने की जो शुरुआत करी थी 2011 के अंदर करी थी, 10 साल हो चुके हैं। तो ताइगोंग वन है जो कि उसका नाम था, वो आपको मालूम ही होगा, कुछ दिन से हम इसके बारे में बात ही कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों पहली बार मार्स के ऑर्बिटर के अंदर है ना एंटर करने को लेकर रशिया के साथ में भी इन्होंने कोशिश करी थी 2011 में, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं हो पाए। 2012 के अंदर दोस्तों इन्होंने चाइना के स्पेस प्रोग्राम के अंदर ताइगोंग वन के ऊपर और काम किया। 2013 के अंदर इन्होंने वापस से थर्ड मून प्रोब है, थर्ड बार क्या हुआ, चैंग थ्री इन्होंने लॉन्च किया और मून के ऊपर जो है इन्होंने लैंडिंग करवाई। ठीक है गाइस, वैसा करने वाला भी यूएसए और यूएसआर के बाद में तीसरा कंट्री था। 2016 के अंदर भी ताइगोंग सेकंड जो स्पेस स्टेशन जो है वो यहाँ पे इनके द्वारा लॉन्च किया गया। 2019 के अंदर चैंग फोर भेजा मून के ऊपर, वापस से इन्होंने far side of the moon जो है ना सदर्न पार्ट, वहां पे इन्होंने भेजा। 2020 के अंदर ताइवान वन इन्होंने लॉन्च किया मार्स के ऊपर, जो कि मैंने अभी आपको बताया, जिसमें ऑर्बिटर है, लैंडर है और रोवर है, जिसके रोवर का नाम क्या है, ठीक है, रोवर का नाम अभी आपको बताया था जिगोंग नाम से, वो यहाँ पे रोवर है। तो ये पूरे के पूरे दोस्तों क्या है इसके अभी तक के दोस्तों ऑपरेशन है जो कि देखने को मिल रहे हैं। ये एक वीडियो है, आप इसको भी देख सकते हैं किस तरीके से लैंड किया है, इसको लेकर यहाँ पे बताया गया है। काफी सही वीडियो है, इसके अंदर काफी बिल्कुल लैंडिंग जो है ना वो दिखाई है यहाँ पे। ये चाइनीज का जो स्पेस स्टेशन, जो स्पेस टीम, ठीक है, कुछ इस तरीके से। चलिए आगे बात करते हैं, जो कि बात करेंगे नीरा टंडन को लेकर। ठीक है गाइस, तो नीरा टंडन की बात करें तो इनको अपॉइंट किया गया है व्हाइट हाउस की सीनियर एडवाइजर। ओके गाइस, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है। तो इंडियन अमेरिकन पॉलिसी एक्सपर्ट है नीरा टंडन, उनको अपॉइंट किया गया है senior adviser to the US president Biden government. और अभी दो मंथ पहले इन्होंने जो है वो विड्रॉ कर लिया था अपने नॉमिनेशन से। ओके, उस टाइम पे भी ये व्हाइट हाउस की ऑफिस ऑफ मैनेजमेंट और बजट है जो कि देखने वाली थी, लेकिन इन्होंने रिजाइन कर दिया था। ठीक है गाइज, तो अभी वापस से जो है इनको टास्क के अंदर दिया गया है और अभी वहां पे व्हाइट हाउस के सीनियर एडवाइजर है जो कि बन चुकी है।
ठीक है, तो ये बात है जो कि आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, इससे ज्यादा आपके लिए कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है गाइस, अभी ये अमेरिकन एक थिंक टैंक है सेंटर फॉर अमेरिकन प्रोग्रेस, उसकी प्रेसिडेंट और सीईओ है जो कि बनी हुई है प्रेजेंटली, 50 साल की है नीरा टंडन। ओके गाइस, काफी जबरदस्त पॉलिसी मेकर है जो कि मानी जाती है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। तो यहाँ पे जो ये भीड़ आपको नजर आ रही है, ये भीड़ दोस्तों जो है नजर आ रही है आपको रेमडेसिविर के लिए, मतलब वैक्सीन जो एक ड्रग लेने के लिए भी आप देख सकते हैं कितनी खतरनाक भीड़ है। इधर से बहुत सारे लोग तो कोरोना लेके चल जाएंगे। चलिए यहाँ पे दोस्तों बताया गया है जो कि अपने फाइनेंशियल एक्सप्रेस के जो एमडी है सुनील जैन जी, उनकी मृत्यु हो गई है। यहाँ पे फोटो देख सकते हैं कोविड नाइनटीन की वजह से। एमडी थे फाइनेंशियल एक्सप्रेस के, बहुत ही जबरदस्त न्यूज़पेपर है फाइनेंशियल एक्सप्रेस, इंडियन एक्सप्रेस का ही आ, दूसरा न्यूज़पेपर है, जनसत्ता भी उन्हीं का ही है। ठीक है, यहाँ पे फ्रंट पेज पे बात करें तो यहाँ पे अदर पूनावाला जो है ना, उनके जो फादर है साइरस पूनावाला, वो भी दोस्तों यूरोप जो है वो चले गए हैं। तो हालांकि जब ये पूछा गया कि भाई यूरोप क्यों गए, तो उन्होंने बोला है कि नहीं भाई मैं इंडिया छोड़ वोड़ के नहीं आया हूँ, मैं यहाँ पे सिर्फ बिजनेस के प्रोस्पेक्टिव से आया हूँ, क्योंकि पहले उनकी पूरी फैमिली भी आ, लंदन के अंदर ही रह रही है। तो दवा और दारू दोनों जो है वो लंदन के अंदर है। दवा तो मतलब पूनावाला फैमिली और दारू मतलब विजय माल्या। <laughs> ठीक है, दवा दारू दोनों की जरूरत पड़ती है देश में, दोनों जो है अभी लंदन के अंदर है। लेकिन होपफुली ये जो गए हैं वो सिर्फ कुछ टाइम तक के लिए गए हैं, विजय माल्या के लिए की तरह नहीं गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों काफी आ, जो इसराइल और पैलेस्टीन के इशू के बारे में फोटो दिखाई गई है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी जबरदस्त पर्सन थे सुनील जैन जी, काफी टाइम तक जो है मैनेजिंग डायरेक्टर है फाइनेंशियल एक्सप्रेस के। ओके, तो कोविड नाइनटीन के कॉम्प्लिकेशन की वजह से इनकी मृत्यु हुई है। चलिए आगे बात करते हैं। गवर्नमेंट ने प्लान किया है to ramp up Covaxin production to 10 crore doses a month. तो फाइनली दोस्तों अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि अरविंद केजरीवाल जी ने एक सजेशन दिया था सेंट्रल गवर्नमेंट को, ये बोला था कि जो ये फॉर्मूला है ना, जो भारत बायोटेक के पास में फॉर्मूला है कोवैक्सीन कोविड नाइनटीन की वैक्सीन बनाने का, इसको बाकी कंपनियों को भी दे देना चाहिए ताकि प्रोडक्शन बढ़ सके। देश में हमारे यहाँ पे 15 से 16 ऐसी कंपनी है जो कि प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी रखती है। तो अब लेकिन उस टाइम पे काफी क्रिटिसिज्म हुआ था, काफी मजाक बनाया गया था। कई लोगों ने तो बोला कि हमारी गली के अंदर एक समोसे वाला है, वो अपना फॉर्मूला जो है वो <laughs> शेयर नहीं करता किसी के साथ में, तो ये कंपनी जो है वो क्यों शेयर करेगी। तो डेफिनेटली कोविशील्ड तो क्यों, जो एसएसआई है वो प्राइवेट कंपनी है वो शेयर नहीं करेगी, समझ में आता है। लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है वो तो शेयर कर सकती है ना, क्योंकि उसका काम तो वेलफेयर करना ही है, उसका काम तो यही है कि इस देश में प्रोडक्शन बढ़े और सभी लोगों को डोजेस मिले। ओके, तो बात बिल्कुल सही थी। फाइनली जो है वो सरकार को समझ में भी आई है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सैटरडे को प्लान है जो कि बताया कि वो अपने प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाएंगे और 1.5 करोड़ डोज है से 10 करोड़ डोज है जो कि हर मंथ के बनाना चालू करेंगे। तो इन्होंने क्या किया है, अपना फॉर्मूला जो है ना वो शेयर कर रहे हैं 3 पीएसयू के साथ में, और 150 करोड़ की फंडिंग भी दोस्तों दी जा रही है। तो यहाँ पे हैफकिन करके बॉम्बे के अंदर है, इसके अलावा हैदराबाद में और एक बुलंदशहर के अंदर भारत इम्यूनोलॉजिस्ट एंड बायोलॉजिकल है। तो ये तीन है जो कि कोवैक्सीन को बनाने का काम करेगी। ठीक है गाइस, 13 करोड़ वैक्सीन है जो कि एक मंथ में बन सकती है अगर ये पीएसयू जो है तीनों के तीनों मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर देगी तो। ओके गाइस, चलिए ठीक है, और, और भी कई सारे प्राइवेट प्लेयर के साथ में भी बात चल रही है कोवैक्सीन के प्रोडक्शन को करने को लेकर। तो चलिए, काफी अच्छी बात है, अगर बाकी भी प्रोडक्शन करेंगे ना तो मुझे लगता है कि प्रोडक्शन की जो लिमिट है वो काफी बेहतर हो जाएगी। चलिए, एक बहुत ही ब्यूटीफुल फोटो है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, न्यूज़पेपर में आई थी तो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर कर ली है, है ना, काफी ब्यूटीफुल फोटो है ना। चलिए, ये देख सकते हो आप, फीडिंग को लेकर बताया गया कि एनिमल को फीडिंग करवाना भी जो है, अगर फूड है कोई भी अवेलेबल है तो जरूर करवाइएगा, बहुत अच्छा फील होएगा आप लोगों को। अगर आपके गली के अंदर, अगर आपके घर के आसपास कोई भी अगर आपको एनिमल दिखे, कोई भी अगर आपके घर में थोड़ा सा भी फूड एक्स्ट्रा है तो जरूर उनको खिलाया करो, बहुत अच्छा लगेगा आपको, है ना। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं जनसत्ता को लेकर। जनसत्ता की बात करें तो यहाँ पे मोदी जी ने बोला है घर घर में जांच की जाए, ठीक है। इसके अलावा आरएसएस के चीफ का स्टेटमेंट है। चलिए, और मोदी जी की आलोचना करने वाले पोस्टर चिपकाने वालों पे पंद्रह गिरफ्तार है जो कि करे गए हैं। <laughs> ठीक है, और यहाँ पे प्लाज्मा और रेमडेसिविर के बारे में बोला गया है कि भाई कोविड नाइनटीन के अंदर जो है वो प्लाज्मा डोनेशन तो देखो इतना इफेक्टिव हो नहीं रहा है, और रेमडेसिविर भी लोग जो है वो घर पे ही लगा रहे हैं, मतलब बिन बात ही घर पे रेमडेसिविर लगाने की कोई जरूरत नहीं है। इसकी वजह से क्या हो चुका है, स्टॉक हो चुका है। सबको लगता है कि एक तरीके से रेमडेसिविर जो है ना वो कोई आ, वो कोई है ना वो है कोई ऐसी जादुई दवाई है जिससे आदमी तुरंत सही हो जाएगा। देखो रेमडेसिविर की जरूरत तब पड़ती है तब बहुत क्रिटिकल कंडीशन होती है किसी की, समझ गए। अगर आपकी माइल्ड कंडीशन भी है तो भी जरूरत नहीं है, घर पे आदमी सही हो सकता है। तो बिन बात ही उसको खरीद के जो है वो स्टॉक मत करो, किसी जरूरतमंद को मिलने दो, है ना। चलिए ठीक है, यहाँ पे दोस्तों ब्रिटिश टीके बी वन सिक्स वन सेवन के बारे में बताया गया, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चौथे दिन जो है कोरोना के मामले में कमी आई है, यहाँ पे सुशील के खिलाफ वारंट जारी किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों बताया गया कि गंगा के अंदर बहुत सारे, आपको मालूम है दोस्तों, डेथ बॉडीज मिली है, तो क्या गंगा के रिवर के अंदर जो है कब तक ये वायरस है जो कि रह सकता है उसके बारे में बताया गया। आपको मालूम है वायरस जो है वो वैसे तो क्या होता है कि एयर टू एयर तो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, जब आपके पास में कोई खड़ा है बोलेगा तो आपके अंदर ट्रांसफर हो सकता है बिल्कुल पास में। ओके, एयर के अंदर कितने टाइम तक रहता है तो इसके ऊपर तो देखो रिसर्च चल रही है कि पानी और एयर में कितने टाइम तक रहता है। कुछ घंटे है जो कि बोला जाता है कि एयर के अंदर रह सकता है, पानी के अंदर कितना टाइम, कुछ दिन है जो कि बोला जा रहा है कि रह सकता है वायरस, क्योंकि वहां पे टेम्परेचर उसको थोड़ा कम मिलेगा। लो टेम्परेचर जो है वो हमेशा क्या होता है वायरस के लिए एक एडवांटेज होता है। ओके, हालांकि इसके ऊपर प्रॉपर रिसर्च किए जो पेपर्स हैं अभी उसकी थोड़ी कमी है कि पानी में कितने टाइम तक रह सकता है, तो गंगा के अंदर जो लोग नहाने वाले हैं, जो बाद में है ना जो बॉडीज मिली है उससे कितना ट्रांसमिशन है जो कि हो सकता है। तो इसके लेकर मैं अभी आपको ज्यादा ये कोई स्ट्रिक्ट जो मैं आपको उसके डेज डिफाइन नहीं करूंगा। यहाँ पे बीस से पच्चीस दिन बताया गया है, लेकिन मुझे लगता है कि इसके ऊपर और रिसर्च करने की जरूरत है। ठीक है गाइस, आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि द हिंदू के आज के फ्रंट पेज की बात करें तो सबसे पहले आप देख सकते हैं पांच लोगों की दोस्तों यहाँ पे मृत्यु हो गई है स्ट्रॉन्ग विंड की वजह से केरला और कर्नाटका के अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी सारे टीम टप्पर है जो कि उड़ गए साइक्लोन के अंदर। दिल्ली में जो लॉकडाउन है वो चौबीस मई तक जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया है।
सेकेंड वेव जो है कोविड की वो थोड़ी स्लो हो रही है, ऐसा बताया गया कि पीक है जो कि आ चुका है। जैसे कि हमने बात करी थी कि 15-20 मई तक जो है वो पीक आ जाएगा, तो अभी यहाँ पे यही दिख रहा है कि पीक है जो कि अभी आ गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो पॉजिटिविटी रेट है ना वो थोड़ी कम हो गई है। सब पहले ऐसा हो रहा था कि 100 टेस्ट करोगे तो 22 लोग पॉजिटिव मिलेंगे, अभी वो गिर के 19 हो गया है, ठीक है। तो थोड़ा सा केसेस पिछले 3-4 दिन से भी पचास हजार एक लाख थोड़े से कम आ रहे हैं, वरना आपको मालूम है नियर बाय 4 लाख केसेस तक है जो कि डेली पहुंच गए थे। अभी ये गिर के जो है वो थोड़े कम हो गए, साढ़े तीन, तीन लाख के आसपास है जो कि आ रहे हैं, ठीक है। तो होपफुली यार ये पीक आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। मतलब यहाँ पे कोविड नाइनटीन के रेस्पॉन्स को लेकर बताया गया कि अभी भी देश को जो है हर कंट्री को या इंडिया को स्पेशली 6 से 18 महीने जो है ना वो हमारे देश के लिए बहुत ही क्रिटिकल है। ये ऐसा सौम्या स्वामीनाथन के द्वारा कहा गया है। डब्ल्यू एच ओ के अंदर चीफ साइंटिस्ट है हमारे जो एम एस स्वामीनाथन थे ना, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, उन्हीं की बेटी है सौम्या स्वामीनाथन। चलिए यहाँ पे गाजा के चीफ जो है उसके ऊपर हमला किया गया इसराइल के बॉम्ब के द्वारा। ओके, यहाँ पे जो है दिल्ली पुलिस के द्वारा कई लोगों को अरेस्ट किया गया है क्योंकि मोदी जी के क्रिटिसिज्म के पोस्टर चिपकाए गए हैं, उसको लेकर यहाँ पे बताया गया है। चलिए तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है, एक तो ये छोटी सी न्यूज है, पेपर के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बता देता हूं कि एयरटेल ने भी जियो के बाद में अनाउंसमेंट कर दिया है कि जो 49 रुपी का जो पैक है ना, जिसमें 55 मिलियन साढ़े पांच करोड़ लो इनकम जो कस्टमर एयरटेल के पास में है उनको फ्री है, जो कि 49 रुपी का रिचार्ज दिया जा रहा है, ठीक है गाइज। और 49 रुपी के अंदर वही है कि कई सारे आपको कुछ एक घंटे हैं जो कि आपको फ्री मिल जाएंगे बातचीत को लेकर, है ना। तो जियो के बाद में एयरटेल ने भी अनाउंसमेंट किया है, रिचार्ज नहीं करवाया तो 49 वाला सबको मिल जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 13। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों इटालियन ओपन के बारे में। राजेंद्र जडेजा जी दोस्तों भारतीय फॉर्मर सौराष्ट्र के और बॉम्बे के पेसर थे, फास्ट बॉलर थे, कोविड नाइनटीन की वजह से इनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है गाइस। और यहाँ पे बात करेंगे कोबी ब्रायंट के बारे में, तो दो न्यूज इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं इटालियन ओपन को लेकर पॉलिश टीनेजर है ईगा, पॉलिश मतलब पोलैंड की प्लेयर है ये, ओके टीनेजर है, तो इन्होंने इटालियन ओपन है दोस्तों जो कि यहाँ पे जीत लिया है। और कैरोलिना प्लिस्कोवा को छह जीरो छह जीरो से हराया, मतलब एक भी सेट नहीं जीतने दिया, मतलब इसने, बहुत ही बड़ी बात है। और मात्र 19 साल की है मतलब, ठीक है, 45 मिनट के अंदर फाइनल है जो कि यहाँ पे जीत लिया, क्या बात है। चलिए आगे बात करते हैं माइकल जॉर्डन, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, Michael Jordan one of the greatest basketball player माने जाते हैं। 75 साल की उम्र में इन्होंने फिलाडेल्फिया से लास्ट मैच खेला था और हॉल ऑफ फेम के अंदर भी शामिल है। माइकल जॉर्डन वो पर्सन है जो कि बहुत साल हो चुके हैं इनको रिटायर हुए, फिर भी आ, जो है हंड्रेड मिलियन डॉलर जो है वो हर ईयर है जो कि ये कमाते हैं। ओके, इनके शूज जॉर्डन का जो है ना शूज आते हैं आपको मालूम है नाइकी के, और उस वजह से।
नाइकी के है मेरे ख्याल से, पता नहीं कौन से ब्रांड के, नाइकी के होंगे शायद, है ना। तो उसके जो है उनको काफी पैसे मिलते हैं। तो अभी रिसेंटली जो यहाँ पे डिस्कशन किया जा रहा है वो हॉल ऑफ फेम के अंदर बात की जा रही है। तो अभी रिसेंटली दोस्तों कोबी ब्रायंट, आपको मालूम है कोबी ब्रायंट भी दोस्तों माइकल जॉर्डन के बाद में सेकंड ग्रेटेस्ट प्लेयर है जो कि बास्केटबॉल के माने जाते थे। अभी कुछ टाइम पहले मात्र 41 की उनकी उम्र थी, हेलीकॉप्टर जो है उनका क्रैश हो गया था, उसकी वजह से वो उनका बच्चा और सात लोग और थे जो कि उसके अंदर उनकी मृत्यु हो गई थी। तो लॉस एंजलिस के दोस्तों लेकर्स के लेजेंड थे कोबी ब्रायंट, तो उनको पॉस्टुमसली जो है वो इंडक्ट किया गया है हॉल ऑफ फेम के अंदर। ओके गाइस, क्लास ऑफ 2020 के तौर पे। ओके, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। पांच बार एनबीए के चैंपियन थे मतलब, और हेलीकॉप्टर क्रैश के अंदर जो है अभी उनके कुछ टाइम पहले मृत्यु हो गई थी। ठीक है गाइस, चलिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा महिलाओं के अंदर डंकन करके एक प्लेयर है, उनको भी ऑनर किया गया है। फाइव टाइम ये भी एनबीए के चैंपियन है जो कि इंक्लूड करी गई। थ्री टाइम एनबीए फाइनल के आ, जो है ten time women national basketball association के हेड चैंपियन है जो कि रह चुकी है, तो इनको भी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। आप देख सकते हैं ये कोबी ब्रायंट है, one of the one of the best player थे मतलब बास्केटबॉल के। मैं खुद भी मतलब after the cricket second sport है जिसको मैं फॉलो करता हूँ, काफी खेला है मतलब तो, और बहुत ही जबरदस्त प्लेयर थे कोबी ब्रायंट यार, बहुत ही जबरदस्त। चलिए 1978 के अंदर इनका जन्म हुआ था पेंसिल्वेनिया के अंदर, और अमेरिकन थे, छह बाय छह फीट सिक्स पॉइंट सिक्स इनकी हाइट थी। ओके, और आप देख सकते हैं मतलब इनके करियर हाईलाइट्स तो मतलब क्या ही बोलूं यार मैं, इतने सारे इतने सारे विनर रह चुके हैं, पांच बार तो एनबीए चैंपियन रह चुके हैं, पांच बार एनबीए फाइनल्स जो है वो मोस्ट एनबीए के मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर 2008 में, एंड सो ऑन, मतलब उसके अलावा क्या ही बोले। चलिए ठीक है, इसके अलावा देख सकते हो आप ओलंपिक के अंदर भी दो बार गोल्ड मेडल है। ओके, 2008 बीजिंग और 2012 के लंदन के अंदर। चलिए आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस की। दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करेंगे आज के न्यूज़पेपर की। तो यहाँ पे तो दोस्तों ये ताउते के बारे में दिखाया गया है कितने ज्यादा डैमेज है जो कि पेड हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे बेड्स के बारे में बात करी है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे तो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये वाली न्यूज के बारे में बात करेंगे। रिसर्च है जो कि अभी रिसेंटली यहाँ पे करी गई है। चलिए एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइस अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया है तो। हाँ, मेरी खुद भी हाइट जो है वो काफी बास्केटबॉल के वजह से ही बढ़ी है, मतलब टेंथ तक जो है वो मैं सीरियसली जो है क्रिकेट के अंदर बहुत सुबह शाम क्रिकेट ही खेला करता था स्टेडियम के अंदर। आ, लेकिन जब मैंने स्कूल चेंज किया है ना, तो वहां पे क्रिकेट नहीं था, वहां पे बास्केटबॉल था। और बास्केटबॉल भी मैं, मैं मेरा जो कैंपस था कॉलोनी का, वहां पे काफी सारे नेशनल प्लेयर्स थे, तो बचपन से बास्केटबॉल खेलना भी आ गया था। तो फिफ्थ से टेंथ तक बास्केटबॉल तो सेकंड सेकंड गेम रहा और फुट क्रिकेट जो है वो फर्स्ट गेम रहा। लेकिन इलेवंथ के अंदर क्या हो गया कि क्रिकेट सेकंड गेम हो गया, साइंस मैथ ले ली थी और साथ में स्कूल के अंदर क्रिकेट था नहीं, वहां पे बास्केटबॉल की टीम थी, तो वहां पे सुबह शाम जो है बास्केटबॉल खेला करते थे। तो टेंथ तक मेरी हाइट बहुत कम हुआ करती, लेकिन इलेवंथ ट्वेल्थ के अंदर इतना बास्केटबॉल खेला, इतना खेला, मतलब तीन घंटे दो घंटे सुबह प्रैक्टिस, दो तीन घंटे शाम में प्रैक्टिस। और हमारे जो कोच हुआ करती थी वो बहुत ही खतरनाक थी। वो पैरों के अंदर जो है वेट लगा के जंप करवाया करती थी, समझ रहे हो, मतलब पैरों के अंदर वेट लगा के 500-500 ग्राम के जंप करवाया करती थी। तो मतलब जब वो वेट हटता था ना तो ऐसा लगता था कि आप उड़ रहे हो, मतलब शूटिंग जब आप करते हो ना शूटिंग के टाइम पे, तो उस टाइम पे मतलब हाइट जो है वो बहुत ही ज्यादा ड्रास्टिकली इंक्रीज हुई और सिक्स वन हाइट है जो कि हो गई दो साल के अंदर। ओके, और ऐसा था कि टेंथ के अंदर जो मेरे फ्रेंड्स जो थे वो मेरे को ऐसा बोला करते थे कि तू भाई लाइन में आगे लग, आज वो मेरे यहीं पर ही आते हैं। <laughs> ठीक है, तो बास्केटबॉल से काफी फर्क पड़ता है वैसे हाइट का, ऐसी बात नहीं है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। तो शार्क जो है आ, वो क्या यूज करती है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड यूज करती है अपने जीपीएस के तौर पे। तो यहाँ पे दोस्तों रिसेंटली स्टडी के अंदर बताया गया है अपनी जर्नी को जो है लॉन्ग डिस्टेंसेस तक, आपको मालूम है शार्क एक ऐसी चीज है जो अक्रॉस ओशन तक पार करके जाती है, तो वो अपने आप को नेविगेट करने के लिए नेचुरल जीपीएस यूज करती है और वो क्या होता है, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है जो कि होता है, वो अपने आप को पूरा इधर उधर जो है ले जाने के लिए काम में लेती है। तो ये रिसेंटली स्टडीज में दोस्तों बताया गया है। आगे बात करते हैं जनसत्ता को लेकर। हरियाणा और दिल्ली में 24 तक दोस्तों कंप्लीट लॉकडाउन है। इसके अलावा किसानों पर पुलिस ने चलाई लाठियां, कई लोग घायल हो गए। खट्टर साहब के कार्यक्रम के अंदर विरोध है जो कि यहाँ पे किया जा रहा था। ठीक है गाइज, इसके अलावा यहाँ पे देखिए पेंगोंग लेक के पास में वापस से चीन ने जो है अपना जमावड़ा जमाना चालू कर दिया है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे दोस्तों रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के बारे में बताया गया है कि अभी रिसेंटली जो नाबार्ड है ना, नाबार्ड के बारे में आप सभी को मालूम है, तो नाबार्ड ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो 1200 करोड़ रुपए जो है वो आसाम के अंदर लगाएगा और वहां के रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के अंदर। ठीक है, ये नाइनटीन नाइनटी फाइव के अंदर क्रिएट किया गया था और अभी यहाँ पे डेवलपमेंट को लेकर पैसा लगाने को लेकर बोला गया है। किन चीजों के अंदर डेवलपमेंट होगा, इन सारी चीजों के अंदर, चाहे इंडस्ट्री हो, सेपरेट फीडर लाइंस हो, सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट्स हो, है ना, या फिर डिसैलिनेशन प्लांट हो, है ना, यानी कि कुल मिला के रूरल डेवलपमेंट को लेकर यहाँ पे बात करी जा रही है। सोशल सेक्टर, रूरल और एलिजिबल इंस्टीट्यूशन है जिनके द्वारा इसको डेवलपमेंट किया जाएगा। आगे बात करते हैं नोटिफाइड डिजीजेस कौन से होते हैं। रिसेंटली दोस्तों ब्लैक फंगस डिजीज के बारे में आपको मालूम ही है। रिसेंटली महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली कई जगह पे देखा गया है, जो कि क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन है। अगर आपके आसपास मॉइस्चर ज्यादा है, अगर आपके आसपास और आपने बहुत ही स्टेरॉइड यूज कर रखे हैं, तो आपकी बॉडी जो है वो आपके आसपास फंगल इन्फेक्शन को काउंटर करने के लिए कम हो जाती है, उनकी उनकी कैपेसिटी कम हो जाती है, तो बॉडी में फंगल इन्फेक्शन होता है। उससे आपने देखा होगा कई सारे लोगों की जो है आंखों के अंदर ब्लाइंडनेस भी जो है, विजन जो है वो खत्म सा हो रहा है। तो यहाँ पे जो ब्लैक फंगस डिजीज है इसको नोटिफाइड डिजीज है जो कि हरियाणा के द्वारा डिक्लेयर किया गया है। समझ गए मेरी बात? चलिए, तो डॉक्टर ने दोस्तों कई सारे केसेस है जो कि पेशेंट के अंदर देखने को मिले हैं। ओके, ठीक है गाइज, तो अभी ये नोटिफाइड डिजीज कौन से होते हैं, इनको नोटिफाइबल डिजीज भी बोलते हैं, और ये वो डिजीज होते हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा दोस्तों नोटिफाई करवाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ भी ऐसे डिजीज को रिकॉग्नाइज करता है और उनके ऊपर ग्लोबली काम करता है। तो जैसे कि रिसेंटली जो है yellow fever, cholera, plague, Covid nineteen, इन सबको भी डब्ल्यू एच ओ ने इंक्लूड किया हुआ है। ठीक है गाइज, चलिए, और एनिमल के जो डिजीज होते हैं ना, उनको भी नोटिफाइबल डिजीज के तौर पे इंक्लूड किया जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट इनको डिक्लेयर नहीं करती, स्टेट गवर्नमेंट है जो कि इसको डिक्लेयर करती है, क्योंकि हेल्थ जो मुद्दा है ना वो किसका है, वो स्टेट का मुद्दा है। समझ गए। इंडिया के अंदर आप देख सकते हैं मेजरली मेजरली सारे डिजीज जो है वो नोटिफाइड डिजीज है जो कि माने जाते हैं। आगे बात करते हैं new approach for post covid education. तो ई लर्निंग को ऊपर दोस्तों फोकस करने को लेकर बोला गया। आपको मालूम है कोविड नाइनटीन के अंदर दोस्तों बच्चे जो है ना, मतलब ऐसा है कि दो साल हो चुके हैं विदाउट स्कूल ही पास होते जा रहे हैं, कॉपी किताब उठाने का बिल्कुल नाम नहीं है। मतलब मेरे खुद के अंदर जो मेरा नेफ्यू है, जो मेरे से बड़ा जो भाई है, उसका जो सबसे उसके दूसरा जो बच्चा है, मतलब वो पहली बार स्कूल गया था नर्सरी के अंदर दो साल पहले कोविड नाइनटीन पे, और अभी वो दो साल उसको बिन स्कूल गए, वो पास हो गए, फर्स्ट क्लास में आने वाली कंडीशन हो गई है। मतलब प्रेप क्लास में आ रहा है, मतलब वो प्रेप या फर्स्ट क्लास में। मतलब यार ये दो साल मतलब बच्चों के लिए तो एक तरीके से आ, एक तरीके से स्कूल जो है वो बिल्कुल ही आउटडेटेड हो चुका है एकदम ही, तो कंडीशन काफी खराब हो चुकी है। तो इसी को लेकर दोस्तों यहाँ पे कंसर्न दिखाया गया कि सेकंड वेव के अंदर जो है ना, पहली बात तो अवेलेबिलिटी नहीं है ऑनलाइन एजुकेशन की। जो मिडिल क्लास है, अपर मिडिल क्लास है, जिनके पास में आईपैड है, फोन, अच्छे मोबाइल फोन है, वो तो फिर भी पढ़ पा रहे हैं। पहली बात तो उनमें से भी पच्चीस परसेंट ही पढ़ रहे हैं, है ना। और अगर जो अंडर प्रिविलेज सेक्शन की बात करें, जिन बच्चों का आरटी के थ्रू एडमिशन ले रखा है या फिर इस तरीके से, तो उनके तो हालत वैसे ही बहुत खराब है, उनका तो जीरो एजुकेशन है, समझ गए। तो यहाँ पे दिखाया गया कि जो अंडर प्रिविलेज बच्चे ना, उनके तो ई एजुकेशन जीरो एजुकेशन है। इसी को लेकर अपन ने दोस्तों राजस्थान गवर्नमेंट के खिलाफ एक पिटीशन भी लगाई थी, Smile for All versus Rajasthan government. दूसरा केस था ये, एक तो पहले पिटीशन थी आरटीई को लेकर, दूसरी वाली ये भी लगा रखी है जिसके तहत ये बताया गया है कि जो बच्चे हैं ना, जो अंडर प्रिविलेज बच्चे जो आरटी के थ्रू पच्चीस परसेंट है, उनको मोबाइल डिवाइसेज और इंटरनेट की सुविधा दी जाए, क्योंकि ये गवर्नमेंट का काम है उन बच्चों को भी एजुकेशन देना जो कि नहीं ले पा रहे, उनके पास मोबाइल फोन नहीं है, तो ये सरकार का काम बनता है कि उनको भी जो है एजुकेशन अवेलेबल करवाया जाए। हालांकि मुझे मालूम है आ, सरकार के पास में जो है वैसे ही रो रो के पैसे देती है सोशल वेलफेयर के लिए, और ये भी एक बहुत बड़ा पार्ट है सोशल वेलफेयर का, लेकिन ये सोचना अपना काम नहीं है, सरकार का सोचना काम है कि किस तरीके से वो ये वेलफेयर है जो कि कर सकती है, क्योंकि हमारा काम टैक्सेस देने का है, है ना, सरकार का काम जो है उन टैक्सेस के पैसे को सही यूटिलाइज करने का है। ठीक है, तो केस जो है अभी देखते हैं सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा वो केस, क्या होता है। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, जो कि पहला बात तो ये कि अवेलेबिलिटी नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि दोस्तों लॉन्ग टाइम एक्सपोजर है इंटरनेट का, उसकी वजह से उनके थिंकिंग का लेवल बढ़ नहीं पा रहा है, इंटर एनालिटिकल थिंकिंग जो है वो कम हो रही है, वो डिसीजन जो है वो नहीं ले पा रहे हैं। चौथी बात करें तो स्टूडेंट का आइसोलेशन है, आपस में कोई बातचीत नहीं है, कोई ग्रुप नहीं है, कोई सोशल एक्टिविटीज नहीं हो पा रही है, तो इसकी वजह से बच्चों का जो है माइंड जो है वो इतने अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हो पा रहा है। कुछ सोल्यूशन भी हो सकते हैं ऑनलाइन एजुकेशन के बढ़ावा देने से, जैसे कि आप पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करो, ताकि हर बच्चा पढ़ सके, है ना। कंटेंट को थोड़ा सा क्रिएटिव बनाइए ताकि जो है बच्चे में इंटरेस्ट जगे, छोटे बच्चों में। पर्सनल सुपरविजन करिए स्कूल को, और सात दिन में बच्चे की रिपोर्ट कार्ड लेनी जरूरी है। ओके, इवैल्यूएशन सिस्टम को इंप्रोवाइज करना और वैक्सीनेशन को प्रायोरिटाइज करना ताकि आने वाले दिनों के अंदर स्कूल जा सके। मेरा ये मानना है कि एक बच्चे का स्कूल जाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि उसका सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन लेवल नहीं, उसका जो एक सोशल जो इंटेलेक्चुअलिज्म होता है वो भी इंप्रूव होता है। सोशल गैदरिंग उसको होनी जरूरी है ताकि वो अपने जैसे वहाँ बाकी बच्चों से भी सीखे, उनके साथ में टीम वर्क के तौर पे काम करे, स्कूल में जाए, बातचीत होए, तो ये बहुत जरूरी होता है एक बच्चे के लिए स्कूल जाना। ठीक है गाइस, आगे बात करते हैं। गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव भी स्टार्ट करे हैं, जैसे कि एक पीजी पाठशाला है, स्वयं है, नीट करके है, इसके अलावा प्रज्ञाता है, नेशनल प्रोग्राम और टेक्नोलॉजी एनहांस्ड लर्निंग, ये सारे प्लेटफॉर्म्स है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च करे गए। आगे बात करते हैं, टॉकेटिव डायनासोर जो है वो मैक्सिको में मिले हैं। टॉकेटिव डायनासोर का मतलब ये नहीं है कि आपस में बातचीत करते हैं और भाई क्या हाल चाल है, अच्छा ठीक है आज किसको खाया किसको नहीं खाया। टॉकेटिव डायनासोर का मतलब ये नहीं है, लेकिन इनके साउंड के बारे में, साउंड इनका लेवल जो था वो काफी सही था, इसीलिए दोस्तों टॉकेटिव जो है वो बताया गया है। तो कई सारे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे पैलियोटोलॉजिस्ट ने रिसेंटली नई स्पीशीज है जो कि डायनासोर के जो है वो मिले हैं मैक्सिको के अंदर, नॉर्दर्न मैक्सिको के अंदर। ठीक है गाइस, चलिए, तो ये दस साल पहले इसके फॉसिल मिले थे और स्पीशीज जो है वो अब जाके डिस्कवर करे गए। सत्तर मिलियन ईयर पहले दोस्तों ये फॉसिल है जो कि पुराने माने जाते हैं। ठीक है, अस्सी परसेंट जो है इनका हेड को रिकवर कर दिया गया है, टेल इनके नहीं मिली थी लेकिन टेल भी अभी मिल गई है। तो इनका जो पूरा शेप है ना वो काफी, आवाज जो है वो काफी सुटेबल थी इनकी, जॉ शेप इनका था, लोअर जॉ थे इनके, है ना, ये सबको जो है वो रेक्टिफाई किया गया है। ठीक है गाइस, तो इसीलिए जो है इनको टॉकेटिव जो है वो नाम दिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं टेलाटोलोफस गैलोरम, है ना। ठीक है, 1.32 मीटर टॉल है दोस्तों जो कि ये हुआ करते थे। और अमेरिकन पीपल के द्वारा जो सिंबल यूज होता था ना, इनके क्रस्ट का जो शेप है वो भी कुछ इसी प्रकार से था। और बिल्कुल शाकाहारी थे, हर्बीवोरस डायनासोर थे। लो फ्रीक्वेंसी साउंड भी ये सुन लिया करते थे, है ना, टॉकेटिव के काफी स्ट्रॉन्ग साउंड हुआ करता था। ये देख सकते हो इस तरीके से डिस्कवरी हुई है। ठीक है, चलिए कुछ दोस्तों करंट अफेयर के शॉर्ट देख लेते हैं पिछले वीक के अंदर क्या क्या हुआ है। जैसे कि आज की बात कर रहा हूं शॉर्ट, तो सेंट्रल ने दोस्तों वन करोड़ नाइन्टी वन लाख वैक्सीन है जो कि डोजेस स्टेट को अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट करवाने के लिए बोला है। इसके अलावा national Covid nineteen recovery rate थोड़ी सी इंप्रोवाइज हो गई है दोस्तों। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ने रिज्यूम कर दिया फ्लाइट इंडिया से, कई सारे लोग अटके हुए थे उनको वापस लेके चले गए, चलो अच्छी बात है। पेरिस सिटी ने दोस्तों प्लान कर रही है कि वो ट्रैफिक को ड्रेस्टिकली रिड्यूस करेगी दो हज़ार बाईस तक, है ना, पॉल्यूशन को कम करने को लेकर बोला गया है। इसके अलावा टॉप टेन वीकली current affair की बात करें दस से पंद्रह मई की, तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट न्यूज थी रिवीजन एक तरीके से ये इंडियन आर्मी ने, ने इंडक्ट किया है first batch of women soldier 83 महिलाओं को इंक्लूड किया है। बिस्वा जी दोस्तों यहाँ पे सीएम बन चुके हैं असम के।
इसके अलावा यूएस ने फाइजर वैक्सीन जो है टीनेजर के लिए अवेलेबल करवा दी है। डब्ल्यू एच ओ ने दोस्तों आइडेंटिफाई किया है कोरोना स्ट्रेन को इंडिया के as a variant of concern. Prime minister Modi ji ने जी सेवन समिट को अटेंड नहीं किया। इसके अलावा यूएन ने प्रोजेक्ट किया इंडियन इकोनॉमी जो है टेन परसेंट ग्रो करेगी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर। भारत बायोटेक सीरम इंस्टीट्यूट दोस्तों मंथली वैक्सीन प्रोडक्शन को बढ़ाने वाले हैं। यूएन ने प्रोजेक्ट किया है भारत को मोस्ट पॉपुलस कंट्री टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन के अंदर। ठीक है गाइस, केपी शर्मा ओली जी वापस से प्रधानमंत्री बन गए। और नागालैंड के ने दोस्तों जो कंजर्वेशनिस्ट है वहां के आ, नुकलू, उनको वाइटले अवार्ड है दोस्तों जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का मिला है। ठीक है तो ये थे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स और साथ में वीकली रिवीजन। आज के इतिहास की बात करें तो सत्रह मई फोर्टीन नाइनटी एट को वास्को डी गामा, कौन से मामा, वास्को डी गामा जो है पोर्चुगीज से दोस्तों Cape of Good Hope South Africa होते हुए दोस्तों हमारे कैलिकट केरला के अंदर जो है तीन वेसल के साथ में पहुंचे थे और पहले ऐसे वेस्टर्न पर्सन थे जो कि दोस्तों यूरोप से इंडिया आए थे। भाई ने जो है यहाँ से सामान उठाए और वापस से जाके बेचे तो चालीस गुना ज्यादा प्रॉफिट हुआ। मसाले लेके गए थे, यहाँ के राजा को भी मजे आ गए, टैक्सेस मिल गए और जो है कई नए लोग हैं जो कि देखने को मिले, <laughs> ओके फॉरेनर्स। और जब जो है वास्को को समझ में आया कि ये तो बहुत ही बढ़िया काम है यार, वहां से सामान लाओ यहाँ पे बेचो, चालीस गुना ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो उन्होंने क्या किया, चलो ठीक है कंपनी खोल लेते हैं, तो वहां पे जाके गोवा में अटैक करके वहां पे गोवा को कैप्चर कर लिया। शेरशाह सूरी ने दोस्तों हुमायूं को जो है दूसरे बैटल ऑफ कन्नौज के अंदर दोस्तों सेकंड टाइम में जो कि हराया और यहाँ से रवाना किया। ठीक है गाइस, हुमायूं को पहले समझाया था, माना नहीं। चलिए उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने दोस्तों होमोसेक्सुअलिटी को अपने लिस्ट ऑफ मेंटल डिजीज से हटा दिया उन्नीस सौ नब्बे के अंदर। हमारे यहाँ पे आज भी दोस्तों कई से लोग जो है वो होमोसेक्सुअलिटी को एक तरीके से मेंटल डिजीज है जो कि मानते हैं, जबकि एक तरीके से नेचुरल नेचुरल फिनोमिना है ये। कई लोग लड़का लड़की, कई लोग लड़का लड़की लड़का, कई लोग जो है लड़की लड़की, कई लोग लड़के लड़की, इस तरीके से सबके अपने अपने चॉइसेस है जो कि इनको पूरा राइट है जो कि मिलना चाहिए, किसको जीवन साथी चुनना है और साथ में किसके साथ में जीवन बिताना है। हर एक आदमी की जो चॉइस की रिस्पेक्ट करनी बहुत जरूरी होती है। लेकिन आज भी हमारे यहाँ पे ऐसा लगता है कि नहीं, होमोसेक्सुअलिटी को है ना बिल्कुल बहुत अलग तरीके से जो है वो देखा जाता है। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ ने चौदह साल पहले, आज से बीस साल पहले, बीस हो गए कितने हो गए, तीस साल पहले ही मतलब इसको हटा दिया था। नाइनटीन फिफ्टी फोर की बात करें, यूएस सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया था रेशियली सेग्रीगेटेड पब्लिक स्कूल को अनकॉन्स्टिट्यूशनल। कहीं पहले क्या थे कि दोस्तों कि अलग अलग व्हाइट के अलग ब्लैक के अलग स्कूल थे, लेकिन उनको अनकॉन्स्टिट्यूशनल मान लिया था। आगे बात करते हैं दोस्तों, दुनिया में पहली बार किसी भी मूवी के अंदर जो गाना आया था ना, वो दोस्तों स्नो व्हाइट की मूवी थी, उसके अंदर आया था। फर्स्ट मूवी जहां पे एक साउंड ट्रैक है दोस्तों जो कि लॉन्च किया गया, यह नाइनटीन थर्टी सेवन के अंदर दोस्तों ऐसा किया गया था। ठीक है गाइस, वॉल्ट डिज्नी के स्नो व्हाइट वाले शो के अंदर। आगे बात करते हैं कोविड नाइनटीन में दोस्तों थोड़ा सा पॉजिटिव माइंड रखिएगा, पॉजिटिव वाइब्स रखिएगा, ओके, पॉजिटिव चीजें शेयर करें अपने व्हाट्सएप पे, ताकि सभी लोग जो है थोड़े से पॉजिटिव रहे, उनको हिम्मत मिले, है ना, चीजों से लड़ने को लेकर। चलिए, इसके अलावा अगर आपको इंडिया में दोस्तों किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हैं। आप वहां पे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, टेस्ट लगा सकते हैं, आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस, आपको डाउट क्लासेस, ये सब आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा मिलेगी अनअकैडमी प्लस में, जहां पे आप अनअकैडमी प्लस ले सकते हैं। बी एच यू टेन को रेफरल कोड को यूज करके या भुवनेश टेन को आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा और सारे टॉप एजुकेटर की पूरी क्लासेस मिल जाएगी। कौन कौन से एग्जाम के लिए? किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे आपका आईआईटी हो, चाहे आपका नीट हो, चाहे आपका कोई गेट का एग्जाम हो, आईईएस का हो, कोई कैट का हो, मैट हो, eighth ninth tenth eleventh class हो, यूपीएससी, पीसीएस, डिफेंस, बैंकिंग, एसएससी, कोई भी आपका एग्जाम हो। कंप्लीट जीके के लिए दोस्तों आप एसएससी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जहां पे मैं आपको कंप्लीट जीके जो कि पढ़ा रहा हूं। आप देख सकते हैं इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर की क्लासेस आपको एसएससी वाली कैटेगरी के अलावा सारी क्लासेस के अंदर दोस्तों मिल जाएगी। ठीक है, सारे बैचेस आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगे जो कि मात्र साढ़े चार सौ रुपए पर मंथ है। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद में आपको अपने एसएससी कैटेगरी जो है वो सेलेक्ट करनी है। एसएससी है, यूपीएससी है, कैट है, जो भी है। उसके बाद में प्लस में जाइए, उसके बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पे, और यहाँ पे बारह महीने या चौबीस महीने सेलेक्ट करके नीचे रेफरल कोड पूछेगा, तो बी एच यू टेन या भुवनेश टेन दोनों में से कुछ भी यूज करिएगा, टेन परसेंट आपको ऑफ मिल जाएगा। ईएमआई के माध्यम से आप इसको पे कर सकते हैं। आज का पहला सवाल देख लेते हैं। किस राज्य सरकार ने कोविड नाइनटीन के कारण अपने माता पिता या अभिभावकों को खोने वाले बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा की घोषणा करी है? अगला सवाल है, प्रधानमंत्री ने पीएम किसान के तहत आठवीं किस्त के तहत दस करोड़ किसानों के बैंक खातों में कितनी राशि जो है वो ट्रांसफर करी है? भारत के वाईफाई नुक्कू फॉर्म को किस भारतीय राज्य में उनके समीक्षात्मक प्रयासों के लिए वाइटली अवार्ड 2021 का विजेता नामित किया गया है? नेक्स्ट है, भारत ने अगस्त और दिसंबर 2000 के बीच कितनी वैक्सीन जो है प्राप्त करने का अनुमान है जो कि लगाया है? दो बारह मई 2021 को किस भारतीय राज्य ने अफ्रीकन स्वाइन बुखार के पुनः वापस से रिसर्जेंस को लेकर बताया है? अफ्रीकन स्वाइन फीवर है जो कि इंडियन स्टेट में देखने को मिला है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन गाइस। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye and have a nice day. Thank you everyone.